अरे जो औरों ने बड़ा तकें वो एक दिन आप बड़ा होगा आता दे ख्यां बुरियो धने पुरसी से धन बड़ा होगा जो औरों बड़ा तकें वो एक दिन आप बड़ा होगा आता दे ख्यां बुरियो धने पुरसी से धर्म खड़ा होगा जो औरों बड़ा तकें हाँ दुरियो धन घर पे आया मैं सुकर करूं साई का कोई धन माया का भूका है कोई भूका मान बड़ाई का अपने मन से बड़ा तकूं मेरी है बेटा ताई का कुरसी उपर बैठा लिया जट हाथ पकड़ भाई का अरे करूं सोच के बात भाई का करूं सोच के बात भाई का लग मैं बोल पड़ा होगा जो औरों बड़ा तकें हो ये दिनी आप बड़ा होगा अरे आता दे ख्यां धुरियो धने पुर्सी से धरम खड़ा होगा जो औरों बड़ा तकें सुना भी आपने कि जो औरों बड़ा तक ए वो ये दिन आप बड़ा होगा आता देख्या धुरियो धन पुर्सी से धरम खड़ा होगा अगर रागनी समझ मारी है शब्द समझ मारे और भाव अच्छा लग रहा है तो एक बार ताली बजा करके जोड़ा ताली से अपना अशिरवाद दे और मेरे आदने भाई योगेस बैसला जी कुसलिपुर जिहां सक्ती म्यूजिक कंपनी जिनके द्वारा एक कारिकरम जी आदनी ये ससी अवाना जी वह भी 100 रुपे से सम्मान दे रहें उनके लिए बार बार थे निवाद कैसे बला ले कुर्सी उपर बैठ मैं बैठू ले कुर्सी उपर बैठ मैं बैठू हास तरे कदमों में सीस दासका करता है निवास तरे कदमों में तेरे हुकम से दूर नहीं हर सास तरे कदमों में तन मन धन से दुरियो धन योदास तरे कदमों में अरे हूं करने ने प्यार बताओ, तेरा चोटू काल अड़ा होगा, जो औरों ने बढ़ा दके, एक दिली हाँ बढ़ा होगा आता देख्या पुरियो धने, पुरसी से धर्म खड़ा होगा, जो औरों ने बढ़ा दके परम आदनिये नबाब सिंग जी मायचा गाउं से चलकर कर आए हैं, हमारे पड़ोसी हैं, उन्होंने सौर रुपे से सम्मान किया है और आदनिये मूल चंद जी रामपुर से, वो भी सौर रुपे से सम्मान भढ़ा रहे हैं, उनके लिए तहे दिल से बार बार धनिभाग परम आदनिये रामपाल भाटी जी मुरसादपुर से वो भी 500 रुपे से अपना अशिरवाद दे रहे हैं, परम आदनिये भाई ओम नागर जी कनावनी से वो भी 500 रुपे से अपना प्यार अशिरवाद हमें हमारी मंडली को कलाकारों को दे रहे हैं, परम आदनिये रणब देखर के हमारे कलाकारों को सम्मान बढ़ारे बार बार धनिवाद केसे बना कुर्सी के उपर बैठा दिया धरम राज दिश्टर ने दुरियोधन को कुर्सी के उपर बैठा दिया और आप कदमों में बैठ के और कहा कि तुने आने का कश्ट क्यूं किया आदेश कर दिया होता मैं खुद चल करके तेरे पास में आता लेकिन तुम आये हो तो मैं धन्य हो गया हूँ और तीसरी कली में कैसे क्या कह रे बला हग क्या कारण है आने का क्या कारण है आने का कहो क्यूं ना खोल बताते हूं करने ने त्यार बताओ जो करवाना चाहाते घर बैठे ही चढ़ जाता मेरे जो सिर्फ हुकम चढ़ाते तकलीफ करी क्यूं आने की इस दास को वही बुला पे अरे इतनी कहके रोया मन में यह पासं आल खड़ा होगा जो गोरों में बढ़ा तके वह यह दिन्या होगा भई आतना में क्या तुरियो धने पुर्सी से दरों खड़ा होगा जो गोरों में बढ़ा तके आतनी है जोगेंदर धामा जी राम नगर हस्तना पुर से उसंची आतनी अधे जोगेंदर दामा जी रामं नगर हस्तना पुर से सौ रूपे से अपना शिर्वात दे रहे और हमारे परम आतनी जी बाभुजी आतनी आतनी ओं प्राकास प्रधान जी ज़ सौला से वो भी 500 रुपेश अपना शिरवाद दे रहें उनके लिए बार-बार धनिवाद है आदने बलराज जी सादो कुरसे वो भी 200 रुपे देकर के सम्मान कर रहें उनका भी बार-बार धनिवाद करते हैं अंतिम कली के माध्यम से बताया आज यहां पर आए हैं अपने लाइन समझ में पहले आई हो या ना आई हो लेकिन इन चारों लाइनों को ध्यान से सुणना गिरहन भी कर लेना धारन कर लेना और अच्छी लग जाए तो फिर तालियों से अपना अशिरवाद भी देना अधनिये श्रीपाल भाटी जी लड़पुरा से श्रीपाल भाटी जी लड़पुरा से वो भी 100 रुपे से अपना अशिरवाद दे रहे हैं अंतिम कली के माध्यम से किस तरह से क्या लिखा भला जहां आवभाव सम्मान नहीं जहां आवभाव सम्मान नहीं वहां जाना ठीक नहीं होता जहां जूत लगें और मिले मिठाई खाना ठीक नहीं होता ज्यान ध्यान के भजनों में अरे ज्यान ध्यान के भजनों में सरमाना ठीक नहीं होता जहां सुनने वाले मू रखों वहां गाना ठीक नहीं होता जहें लटन सिंग राजबन अब लटन सिंग राजबन अब मस्ती का साथ खड़ा होता जो औरोन बढ़ा तके और इक दिन आप बढ़ा होगा अ आत्मा देख्या पुरियो धने पुर्सी से धम खड़ा होगा जो औरोन बढ़ा तके और जो औरोन बढ़ा तके